हेलो स्टुडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास 10, एक्सेसाइस 4.2, एक्सेस 4.2 में आपको दिया गया है, क्वाइडिक एक्क्वेशन दी हुई है, क्वाइडिक एक्क्वेशन के हम फैक्टराइज करेंगे, ठीक है, उसके फैक्टर बनाएंगे, इट मिन्स रूट फाइं करेंगे, कैसे देखो, first है हमारे पास, find the ratio of the following quadratic equation, by factorization, आपको quadratic equation दी हुई है, उनके factorization, उनके roots बनाएंगे, किसे by factorization, factorization मिन्स उनको break करके, देखते हैं कैसे, first है x square minus 3x minus 10, अब हमारे पास क्या चाहिए, हमें दो numbers चाहिए, जिनको अगर हम प्लस माइनस करेंगे, तो क्या 3 आजए, multiply करेंगे, तो 10 आजएगा, कैसे, देखो, हमारे पास, दो number क्या आजएगे, कि उन दोनों digits को, plus या minus करेंगे, तो कितना आजएगा, minus 3, और दोनों की multiply करेंगे, तो क्या आजए, minus 10 आजए, अब minus का 10 है, it means, 1 minus 1 plus है, किसके ज्यादा लेने है, minus के, तो हमारे पास असे digit क्या, 5 or 2, minus का 5 ले ले लेंगे, और plus का क्या ले लेंगे, 2, minus 5 ने से 2 जाएगा, minus 3, और minus 5 or 2 की multiply क्या आजएगे, minus 10, तो हमने क्या लिया, x square इसको break कर लिया, minus 5 x plus 2 x minus 10, अब दोनों में से common क्या आजएगा, x इदर क्या बजएगा, x minus 5, plus इन दोनों में से common क्या आजएगा, यहाँ पर x आएगा, minus 2, 5 जा 10, तो यहाँ क्या आएगा, 5, अब दोनों में common क्या है, x minus 5, और इसके लाब बचेगा, x plus 2, और क्या आजएगा, x minus 5, common है दोनों में, roots of this equation, इस equation के roots क्या होंगे, देखो, x minus 5, x plus 2, is equal to किसके रखदेंगे, 0 के, एक बार हम x minus 5 को 0 के एकवल रखेंगे, एक बार x plus 2 को 0 के एकवल रखेंगे, क्यों, क्योंकि हमारे पास किनी भी दो numbers की multiply 0 कब होती है, कि उन दोनों numbers में कम से कम एक number 0 है, मानले हमने एक बार first को 0 रख लिए, एक बार second को 0 रख लिए, हो सकता है, first भी हो, हो सकता है, second भी हो, तो कब x minus 5 is equal to 0, x is equal to minus thider आ जाएगा, plus आ जाएगा, तो x plus है, x is equal to 5 आ गया, x plus 2 is equal to 0, x is equal to इदर, plus thider क्या आ जाएगा, minus, तो हमारे पास x की दो value आ गई, क्या-क्या 5 और minus 2, यह हमारे पास है, इसके roots है, next है, question number 2, 2x के एक प्लस x minus 6 है, अब हमारे पास इसका, जो coefficient वो 1 होना जरूरी ह तो हम क्या करेंगे, 2 के और 6 के multiply कितने आ जाएगी, 12, तो दो numbers जून देंगे, जिनको plus minus करें, तो 1 बचेगा, और multiply करें, 10 वा आएगा, तो देखो, 4 और 3 आ जाएगा, अब ज्यादा किस के होंगे, plus के ज्यादा होंगे, क्योंकि plus का है, हमारे पास, एक plus का होगा, एक minus का होगा, क्योंकि multiply minus है, तो क्या आजएगा, 2X के और, plus का 4X और, minus का 3X, 4X में से 3X गटाएगे, क्या आएगा, plus का X है, और plus 4 minus 3 के multiply 4, 3 जा, minus 12 आजएगी, और इस community जरक लिए, minus 6, अब दोनों में से common क्या आजएगा, एक तो 2 आजएगा, यहाँ X के रहे, यहाँ X है, तो X 12 आजएगा, हमारे पास, अंदर क्या बचेगा, 2 भी भारा आजएगा, X भी, तो 2 पावर थी, एक X बचेगा, अंदर, X, plus 2, 2 जा, 4, तो यहाँ क्या बचेगा, 2, minus, इन दोनों में common क्या है, एक तो minus है, दोनों में common, वो ले लिया, हमने, दूसरे क्या है, 3, 3 हमने common ले ल equation, इस equation के root find करेंगे, तो X is equal to क्या रख देंगे, इसको 0, first is equal to 0, and second is equal to 0, X plus 2 is equal to 0, X is equal to plus, इदर आया होगा, अब minus आजएगा, तो क्या आजएगी, X की value minus 2, दूसरे क्या है, 2X minus 3 is equal to 0, X is equal to, पहले हम 3 को इदर ले क्या है, तो plus हो जएगा, फिर यह multiply, इदर divide में आएगा तो X की value क्या है, 3 by 2 और minus 2, यह हमारे पास 2 root है, next है हमारे पास third, root 2, X square plus 7X plus 5 root है, 2, root 2, root 2 कितना आजएगा, 2 और 5, 2 जा 10, तो इसको हम break कर देंगे, किसमे, plus करें, 7 आजए, multiply करें, 10 आजए, 5 और 2 आजएगा, 5 plus 2, 7 और 5, 2 जा 10, अब दोनों सेम होंगे, क्योंकि यह plus है तो दोनों plus के लिएंगे, अगर यहां plus कब कब हो सकता है, यहां तो दोनों plus के यहां फिर दोनों minus, तो दोनों minus हो नहीं सकते है, क्योंकि यहां भी plus है, तो it means दोनों plus आएंगी, root 2 X square plus, इसको break कर लिया, 5 X plus 2 X plus 5 root 2, अब इन दोनों में से common क्या ले लिया, X ले लेंगे, दोनों में से common क्या आजेगा, root 2 into X plus 5, प्लस इन दोनों में common क्या आजेगा, यह हमारे पास जो 2 है, 2 को हम क्या लिख सकते है, root 2 का, whole square लिख सकते है, तो 2 times आजेगा, यहां एक बार का हमने भार ले लिया, अंदर क्या बचेगा, root 2 और X plus, यह बार चला जेगा, यह क्या ब प्लस 5, अब दोनों में common क्या है, root 2 X plus 5, अगर यह दोनों में same आजाता है, तो हमारे factor ठीक है, otherwise हमारे factor गलत है, हम दोनों में common क्या आजेगा, root 2 X plus 5, अंदर क्या बचेगा, X plus root 2, फिर हमारे पास इसके root निकालने है, तो हम क्या करेंगे, is equal to 0, put कर देंगे, first is equal to 0, and second is equal to 0, first को 0 के equal रिका, X plus root 2 is equal to 0, X is equal to क्या आजेगा, minus root 2, दूसरे क्या है, root 2 X plus 5 is equal to 0, root 2 X is equal to minus 5 आजेगा, और X is equal to minus 5, multiply कर देंगे, इधर लागे, तो हमारे पास यह दो फेक्टर आएंगे, minus root 2 and minus 5 by root 2, next है fourth, 2 X square minus X plus 1 by 8, सबसे पहले हम क्या करेंगे, 1 by 8 को ही common लेंगे, ठीक है, LCM है, LCM ले लिया, हमने क्या आजेगा, 8 to जा, 16 X square, 8 बन जाए, minus 8 X है, और यहाँ पर क्या बचेगा, plus है, 1, 1 by 8 को भार ले लिया, आप देखो 16 की और 1 की multiply क्या हो जाएगी, 16, दो number जिन की multiply करे 16 आजाए, और add करेंगे, तो 8 आजाए, तो क्या आजाएगा, 4 और 4, as it is लिकलेंगे, 16 X square, 8 X को break कर लिया, minus 4 X, minus 4 X plus 1, दोनों में common क्या आजाएगा, 4 X क्या बचेगा, 4 4 जाए, 16 होता है, तो 4 X minus, यहां से पूरा बार गया, तो क्या बचेगा, 1, अब इन दोनों में से common क क्या ले लेंगे, minus 1, यह क्या हो जाएगा, plus का हो जाएगा, और यह plus था, यह minus, क्योंकि हमार पास दोनों सेम करना है, हमें, दोनों को सेम करने के लिए, हमने क्या ले लिया, minus, अब क्या आजेगा, 1 by 8 अंदर क्या आया, 4 X minus 1, 4 X minus 1, अब देखो, is equal to 0 पुट करेंगे, इस को, first को 0 रुखा, तो क्या आजेगा, X is equal to, minus को इदर ले क्या है, plus का 1 हो जाएगा, और यह multiply है, divide में आएगा, तो X की value क्या आजेगी, 1 by 4, 1 by 4, next time, 100 X के और minus 20 X plus 1, अब देखो, 100 की और 1 की multiply क्या आजेगी, 100, तो हमें ऐसे नमबर ढूनने है, कि दोनों को multiply करें, 100 आजे, तो क्या आएगा, 10, 10 आजेगा, 10, 10, 100, 100, 10, plus 10, 20, minus है, तो दोनों minus कीलेंगे, 100 X square, minus 10 X, minus 10 X, और plus से 1, अब दोनों में common क्या आजेगा, एक तो 10 आजेगा, दोनों में, और एक X, हो जाएगा, 10, 10,100 होता है, तो 10 बचेगा, और X square में से X, minus की पूरा, पूरा भार गया, त जो plus था, वो minus हो जाएगा, तो क्या आजेगा, 10x minus 1 into 10x minus 1, फिर is equal to, इसको 0 पुट करेंगे, तो क्या आजेगा, एक बार, first is equal to 0, second is equal to 0, 10x minus 1 is equal to 0, x is equal to, पहले minus को इदर लेका है, plus 1 होगे, फिर 10 को divide मिलेंगे, इदर से भी ऐसे हो जाएगा, जाता x की दो value आजेएगी, क्या आजेगी, 1 by 10 and 1 by 10, next है हमारे पास, question number 2, question number 2 में आपको example दिया हुआ है, और example जो भी है आपका, उस example में, आपको quadratic equation बना रखे, उस quadratic equation को solve करेंगे, ठीक हैं, यह आपको सिर्फ पूरा example करके बता रखा हैं मैंने, लेकिन हमें सर्फ quadratic equation को solve करना है, यह बता देते हुमें कैसे कर रखा हैं, कि उसमें हमारे पास 2 हैं, जोन और ज्यावन्ती, जोन के और ज्यावन्ती के पास total 45 marbles हैं, ठीक हैं, तो उसको हमें solve करके बताना है, कि जोन के पास कितने हैं, और ज्यावन्ती के पास कितने marbles हैं, देखते हैं conditions के according क्या हैं, हमने मान लिया कि जोन के पास कितने marbles हैं, एक से ज्यावन्ती के पास कितने marbles बचेंगें, total 45 थे, 45 में से minus कर दिया, 45 minus x, फिर यह बोल रखा है कि लोस 5 marbles हैं, दोनों के पास से 5 marbles खो गए, अगर इसके पास से 5 marbles खो गए, तो कितना आजेगा, x minus 5 और ज्यावन्ती के 5 marbles खो गए, तो क्या आजेगा, 45 minus x minus 5, 45 में से 5 बचा देंगे, 40 और minus x, उसके बाद condition दे रखिया है, कि 5 खो जाने के बाद, दोनों के marbles की multiply कितने आजाएगी, 124, तो इनके दोनों इस multiply करेंगे, x minus 5 into 40 minus x is equal to 124, उसके बाद हमारे पास से, इनके multiply करके quadratic equation बनेगी, x की और 40 की multiply 40x, x की और minus x की minus x के, minus 40 के और 5 की 200, और minus minus plus 5 x is equal to 124, इदर के आजेगा, minus x के और plus 40 plus 5, 45 x minus 200 minus 124 is equal to 0, अब पूरे में से minus common ले लेंगी, common ले लेंगे तो उदर जाएगा, क्या आजेगा, x के और minus 45 x है, प्लस है, क्या आजेगा, 324 is equal to 0, अब हमें करना है कि, दो numbers की multiply 324 है, plus minus 45 है, तो हमारे पास ऐसे factor आएगे, 36 और 9, 36 और 9 की multiply 324 हैगी, 36 plus 9 करेंगे, तो 45 आएगा, x के और minus 36 x, minus 9 x plus 324 is equal to 0, दोनों में से common क्या आजेगा, x, अदर क्या आजेगा, x minus 36, इदर minus 9 common आजेगा, या क्या आजेगा, x minus है, इसको divide करेंगे, 36 पे divide होगा, और is equal to 0, फर्स्ट को is equal to 0 करेंगे, इस दोनों में common क्या आजेगा, x minus 36 है, और इदर क्या बचेगा, x minus 9 is equal to 0, तो हमारे पास, फर्स्ट को is equal to 0 put किया, x की value क्या आई, 36, फिर सेकेंड को is equal to 0 put किया, तो x की value क्या आई, 9, इफ दर number of john's marble, अगर john के पास 9 marbles है, तो जयवन्ती के पास कितने marbles होंगे, 45 minus 9, 36 हो जाएंगे, और अगर john के पास 36 marbles है, तो जयवन्ती के पास कितने हो जाएंगे, 9 marbles, इसी तरह next हमारे पास है, same है, आपको ये दिरिख्षा है, कि कोई भी toys दिये हुए, आपको की total जो toys है, वो और उनकी production है, each toys की, उसके according आपको question दिया हुए, total production पे, तो हमने मान के चल पड़े, number of toys producer, मान लिए एक company ने कितने toys बनाएं, x cost of production, हर एक toy की जो production की cost है, वो क्या है, 55 minus है, x उससे 55 कम दे रखा हैं, तो 55 minus x कर दिया, total production, means total खरच कितना है, 750 की एक दिन में, उन्हेंने कितना product तयार किया, total production, अब दोनों की जब multiply करेंगे, तो total production आता है, हमारे पास से, x हमारे पास toys है, और उसका एक करेट कितना, 55 minus x, दोनों ही multiply कर देंगे, तो किसके एकवल आएगा, 750 के एकवल, x और 55 की multiply, 55 x, minus x और x की x square, is equal to 750, x square minus था, इसलिए हमने पूरे में से minus common ले लिया, तो क्या आजएगा, plus हो जएगा, और ये minus हो जएगा, यहीदर तो हमारे पास कैसा है, plus का ले की निदे आएगा, minus फिर common ले लेंगे, तो फिर से plus है, अब दो numbers, जिनकी multiply करे 750 आजए, plus minus करे 55 आजए, x square minus 25 और 30 ले लेंगी, minus 25 x minus 30 x, plus 750 is equal to 0, दोनों में से common क्या आजएगा, x अंदर क्या आपजएगा, x minus 25, दोनों में common minus 30 आजएगा, क्या आजएगा, x minus 25 is equal to 0, अब दोनों में common x minus 25, अंदर क्या आपजएगा, x minus 30, equal to 0, पहले first is equal to 0, फिर second is equal to 0, इदर से x की value 25 आजएगी, दूसरी साइट से x की value 30 आजएगी, तो हमारे पास number of toys हैं, जो total toys हैं, वो कितमे हैं, 25 और 30 किया, तो 25 हैं या फिर 30 हैं, next है question number 3, find the two numbers, हम दो numbers को find करेंगे, whose sum is 27, जिनका sum 27 है, and product is 182, और उन दोनों के product 182 है, देखते हैं, first number हमने क्या मान लिया है, x है, second number क्या आजए, जिब दोनों का sum 27 है, तो total में से हमें एक को गटा देंग, दूसरा number मिलेगा हमें, तो क्या आजएगा 27 minus x है, product is, इन दोनों की product कितनी है, 182, तो x multiply 27 minus x is equal to 182, अब करेंगे इसको solve, x की multiply करदें, 27 x minus x square is equal to 182, इन सब भी को opposite side लेके गए, तो क्या आजएगा, minus x square का plus x square आजएगा, plus का क्या आजएगा, minus 27 x और plus 182 is equal to 0, अब देखो दो numbers जिनकी multiply करेंगे, 182 आएगा और plus minus करेंगे 27 आएगा, तो हमने फैक्टर बना लिए, इसके x square minus 27 को कर दिया, 13 x minus 14 x plus 182 is equal to 0, अब दोनों में से common क्या आजएगा, x, x minus 13, दोनों में common क्या आएगा, minus 14, इदर x बचेगा, 14 को, 182 को 14 से divide करेंगे, तो क्या आएगा, 13 is equal to 0, दोनों में common क्या है, x minus 13 अंदर क्या बचेगा, x minus 14 is equal to 0, x minus 13 is equal to 0, दूसरी साइड x minus 14 is equal to 0, तो x के हमार पास दो value आगी, 13 और 14, फिर हम देखते हैं इसके according, अगर first number को आपने 13 ले लिया, तो second number क्या हो जाएगा, 14 हो जाएगा, अगर first number को 14 ले लेंगे, तो second number क्या हो जाएगा, 13, next है question number 4, question number 4 के statement क्या है, find the two conjugative positive integers, the conjugative positive integers, sum of whose square is 365, उन दोनों के square का sum कितना है, 365, अब दो number लेके चलेंगे, conjugative means continue है हमारे पास, तो क्या ले लेंगे, let two conjugative integers, दो conjugative integers क्या-क्या है, x and x plus 1, अब according to question क्या देर खाऊंगे, square का sum कितना है, 365, तो इसका square कर देंगे, x square इसका square कर देंगे, और दोनों का sum, sum means plus कर दिये दोनों को, is equal to किसके 365, x square, अब इसका open करेंगे, x square plus 2x plus 1, और इदर लेके आए, minus 365 is equal to 0, x square x square क्या आजेगा, 2x square plus 2x, 365 में से 1 minus कर देंगे, minus 365 is equal to 0, सभी में से 2 common लेंगे, क्या आजेगा, x square plus x minus 182 is equal to 0, अब हमारे पास क्या है, x square plus x minus 182, अब उपर भी हमारे पास 182, किसके multiply आई थी, 14 और 13 की, तो अब opposite sign लेंगे, plus का 14 ले लिया, minus का 13, plus 14 में से 13 का time क्या आएगा, 1 आएगा हमारे पास है, और minus 182 is equal to 0, दोनों में common क्या आजेगा, x अंदर क्या बचेगा, x plus 14, दोनों में से common ले लिया, minus 13 अंदर बचेगा, x plus 14 is equal to 0, अब पूरे में से common क्या आजेगा, x plus 14 और क्या बचेगा, x minus 13 is equal to 0, first is equal to 0, second is equal to 0, x minus 13 is equal to 0, ले लिया, x की value क्या आए, 13, and x plus 14 is equal to 0, x की value क्या आए, minus 14, अब आपके पास minus 14 है, लेकिन question में क्या था, positive integer, positive integer है, तो ये कैसा है, negative, negative आगा, तो इसको मनें क्या कर दिया, reject, अब हमारे पास क्या है, सरफ ये है, therefore to conjugative positive integer, क्या क्या आजेगा, x और x plus 1 था, तो क्या आजेगा, 13, और 13 plus 1, 14, ये हमारे पास से दो नमबर आ जाएंगे, next है हमारे पास question number 5, question number 5 statement क्या दे रखिये, the altitude of a right triangle is, 7 cm less than its base, हमारे पास altitude, altitude क्या होता है, height, altitude होती है, हमारे पास height है, तो किसी भी right angle triangle की height, 7 cm less than its base, उसके base ते 7 cm कम है, if the hypertenus is 13 cm, अगर हमारे पास hypertenus 13 cm है, find the other two sides, उसके दो साइड से find करेंगे, कैसे, दिखो हमारे पास ये क्या आ जाएगी, एक right angle, triangle draw कर ली, हमने right angle triangle में, हमारे पास ये क्या होता है, सबसे पहले hypertenus given है, तो hypertenus कितना है, 13, उसके बाद हमारे पास क्या है, कि जो altitude है, वो base से 7 cm कम है, 7 cm कम है, तो पहले base को कितना मान लिया हमने, x मान लिया, और इससे कम है altitude, तो कितना आ जाएगा, x minus से 7 हो जाएगा, हमारे पास से, अब इसको देखते हैं, कैसे करेंगे, the base of the right triangle triangle is x है, और altitude कितना आ जाएगा, x minus से 7, अब हमारे पास PZT theorem है, Pythagore's theorem क्या है, base square plus altitude, square is equal to hypertenuous square, x square is equal to b square plus, p square आपने पढ़ रखिये, base हमारे पास कितना है, x का square plus altitude कितना है, x minus से 7 का square is equal to hypertenuous, कितना है 13 का hall square, x square plus, इसका square open करेंगे, a square plus b square minus 2ab, x square और 7 का square कितना है जाएगा, plus 49, 7 to 0, minus 14x is equal to 169, x square, x square क्या हैगा, 2x square minus 14x, plus 49 minus 169 is equal to 0, 2x square minus 14x, minus, इसमें से minus करेंगे, 120 is equal to 0, अब पूरे में से 2 common ले लिए, क्या आजएगा, x square minus 7x minus 60 is equal to 0, अब इसमें से हमारे पास क्या है, x square minus 7x minus 60, तो इसको break कर लेंगे, हम कैसे x square, multiply करें 60 आजए, plus करें 7 आजए, तो 12, 5 जएगा 60, और 12 में से 5 minus कर देंगे, 7 आजएगा, तो क्या आजएगा, x square minus 12x और plus का 5x, minus 60 is equal to 0, अब इसमें से common क्या आजएगा, x, x minus 12, plus इसमें से common क्या आजएगा, 5 और x minus 12 is equal to 0, x plus 5 आजएगा, और x minus 12, दो आगए हमारे पास, अब solve करेंगी, x plus 5 is equal to 0, x की value कैसे आई, negative, लेकिन कभी भी आपके पास, base और altitude negative नहीं हो सकता, इसलिए हम इसको क्या कर देंगे, reject कर देंगी, दूसरा क्या, x minus 12 is equal to 0, x की value क्या हो जाएगी, 12 आजएगी, तो हमारे पास, base कितना है, 12 और altitude क्या है, x minus 7 था, 12 minus 7 कितना आजएगा, 5 cm, next है, हमारे पास, question number 6, एक cottage industry, produce, a certain number of a, poetry articles, in a day, एक cottage industry है, जो एक दिन के अंदर, कुछ articles बनाते हैं, it was observe, on a particular day, किसी एक दिन, किसी एक particular day, में उन्हें अब्जर्ब किया, the cost of production, of each article, हर एक, जितने भी article है, उसमें से, कोई भी एक ले लिया, हमने, कि एक article की, जो cost है, वो क्या है, was three more than, twice its number of article, produced on that day, जितने उस दिन, हमारे पास, आर्टिकल बने थे, उसके, twice से, three अधिक है, अगर ये बोल रखा, आपको कि, एक जो twice है, उसके cost क्या है, कि जितने पूरे दिन में, total article बने है, उन्हें के, दो गुने से, तीन अधिक है, उसके cost, if the total cost of production, on that day, was rupees 90, अगर उस दिन, total production of cost है, of a production on that day है, तो क्या है, 90, find the number of article, produced, and cost of each article, दिखो, the let the number of article, produce, मानगे, एक दिन में, कितने choice बनाई, x choice बनाई, वो cost of particular, production of each article, हर एक article की cost, क्या होगी, कितना बताया था, जितने article बनाए, उसके, 2x और उससे 3 ज्यादा होगे, तो plus है, 3 कर देंगे, फिर total production, total production हम कैसे निकालते हैं, कि एक दिन में, 10 toys बनाए, और एक toys कितने रुपे का है, 5 रुपे का, तो हम production निकालेंगे, कैसे, 10 multiply 5 is equal to 50, यह हमारे पास production निकालते हैं, तो वही है, हमारे पास total article कितने x है, और एक की cost कितने 2x plus 3, तो multiply कर देंगे, तो क्या आजाएगी, उसके production ने आगई total, अब multiply करो, 2x square plus 3x, इधर लेका है, minus 90 is equal to 0, 2 के और 90 के multiply क्या आजाएगी, 180, अब factor बनाओ कि, plus minus करेंगे, तो 3 आजाएगा, और multiply करेंगे 180, तो 15 और 12 आएगे, आपके पास factor, 2x square plus का 15x, ले लेंगे और minus 12, x minus 90 is equal to 0, दोन्नों में से common क्या आजेगा, x अंदर बचेगा, 2x plus 15, इन दोन्नों में से common क्या आजेगा, minus 6, 6 to 2, 2x plus 15 is equal to 0, अब दोन्नों में common क्या है, 2x plus 15 और भार क्या बचेगा, x minus 6 is equal to 0, एक बार x minus 6 is equal to 0, रुखा तो x की value क्या आई, 6, दूसरा 2x plus 15 is equal to 0, रुखा तो x की value क्या आई, minus 15 by 2, लेकिन क्या कभी भी हम, ऐसे rational number में आ सकता है, कि मारपास number of article, हम यह बोल सकते हैं, कि minus 15 by 2 toys, एक दिन के अंदर produce किये गया, बनाए गये, ऐसा कभी नहीं हो सकता, तो इसलिए हम इसको क्या कर देंगे, neglect, हमार पास number of article produced कितना आ जाएगा, 6 आ गया और cost of each article कितना है, 2x plus 3, 2x की value 6 आ गया, plus 3, 2, 6 जा ट्रेल, plus 3, कितना आ जाएगा आपके पास से, 15 rupees, ये थी आपके exercise 4.2, ओके, thank you,